हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका D Saraswati academy YouTube channel में। आज का प्रश्न arthshastr class 10 के एक चैप्टर विकास से है। प्रश्न उत्तर जानने से पहले वीडियो को Like और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना। प्रश्न है, भारत के लोगों द्वारा ऊर्जा के लिए किन स्रोतों का प्रयोग किया जाता है, ज्ञात कीजिए। अब से 50 वर्ष पश्चात क्या संभावनाएँ हो सकती हैं? इसका उत्तर है, भारत में ऊर्जा के लिए कई स्रोतों का उपयोग किया जाता है। इनमें मुख्य रूप से कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस जैसे पारंपरिक स्रोत और जल विद्युत, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा जैसे नवीकरणीय स्रोत शामिल हैं। कोयला और पेट्रोलियम जैसे स्रोतों का उपयोग बड़े स्तर पर होता है, लेकिन ये सीमित मात्रा में उपलब्ध है और इनके अत्यधिक उपयोग से पर्यावरण प्रदूषण भी होता है। अब से 50 वर्ष पश्चात नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की ओर झुकाव बढ़ने की संभावना है। सरकार और लोग अब अधिक पर्यावरण अनुकूल विकल्पों जैसे सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा पर ध्यान दे रहे हैं, क्योंकि ये कभी खत्म नहीं होने वाले स्रोत हैं। तकनीकी प्रगति के साथ इन स्रोतों का उपयोग अधिक प्रभावी और सस्ता हो सकता है। ऐसे में भविष्य में नवीकरणीय ऊर्जा का उपयोग बढ़ेगा, जिससे पर्यावरण को भी लाभ मिलेगा और ऊर्जा की कमी का समाधान भी संभव होगा। तो यही था इस प्रश्न का उत्तर। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को Like और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना और अपने सबसे बेस्ट फ्रेंड को ये वीडियो जरूर शेयर करना। और अगर कोई प्रश्न पूछना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।